तो डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले मैं ये डिस्कस करता हूँ Senior section engineer इससे पहले हुआ था 2015 में। जिस तरह RRB जेई का अगर मैं बात करता हूँ तो RRB जेई का 2019 में एग्जाम हुआ था, लेकिन उससे पहले RRB जेई का 2015 में भी एग्जाम हुआ था। लेकिन चूंकि Senior section engineer का पोस्ट को बंद कर दिया गया था कुछ रीजन के चलते, क्या रीजन था मैं आपको दो चीज़ बताया था, क्योंकि एक ये मानती थी कि Senior section engineer जो होता है वो प्रमोशन के बाद बनेगा, थोड़ा एक्सपीरियंस मुझे चाहिए। तो ये बेतुका सवाल है क्योंकि आईएएस भी बनता है बिना एक्सपीरियंस का, फिर तो बनाना ही चाहिए उसको, दरोगा या हवलदार बनाना चाहिए, फिर आईएएस बनाना चाहिए। तो ये दूसरा गलती क्या है, जो आपका अगर मैं बात करूं जो बोर्ड है रेल, रेलवे का आईआरएमएस, ठीक है, इंडियन रेलवे मैनेजमेंट सर्विस, ये जो थ्रू दी बीटेक लड़का निकालते हैं, फिर आईएएस के थ्रू जो रिक्रूट करती है कुछ पोस्ट के लिए, वो टेक्निकल सिलेबस था, अब उसको नॉन टेक्निकल बना दिया गया है। तो टेक्निकल सिलेबस से एक ही अब पोस्ट बचा senior section engineer, that is why इस पोस्ट को फिर से रिज्यूम कर दिया गया है, ठीक है। और मैंने आपको सारा नोटिस पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि कब तक आ सकता है क्या है। तो देखो यहाँ पे सीनियर सेक्शन 2015 का अगर बात करूँ तो 60 पूछा था आपका नॉन टेक्निकल से, और टेक्निकल से आपको कितना पूछा था, टेक्निकल से पूछा था आपको 90 नंबर। तो इन दोनों को अगर मिला देंगे तो कितना हो जाएगा, एक सेकंड, ये आपका नॉन टेक्निकल है, यहाँ से लेकर यहाँ तक 60, एंड टेक्निकल का बात करेंगे तो आपको 90 नंबर पूछा था, जो इसी ब्रांच से आप बिलोंग करते हो वहाँ से 90 नंबर पूछा था। टोटल मिला के 150 नंबर होता है और क्वेश्चन भी 150, मतलब एक नंबर एक क्वेश्चन का। टाइम मिलता है 120 मिनट, यानी 2 आवर का टाइम मिलता है, ठीक है। ये हो गया समय। ऑब्जेक्टिव टाइप का सारा क्वेश्चन रहता है, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे तो 2 घंटा आपको टाइम मिला, you know that, और नेगेटिव 1/3 रहता है, 1/3 आपको नेगेटिव रहेगा, 1/3 आपका नेगेटिव रहने वाला है। चलिए अब ये पता होने के बाद now the point is, sir ji 2015 में जो जूनियर इंजीनियर का एग्जाम हुआ था तब, यानी देखो यहाँ पे क्वेश्चन थोड़ा पढ़ना तब आपको समझ आएगा। यहाँ देखो, in 2015 and earlier only one paper of RRB JE exam use to held which compare general awareness, उसमें क्या क्या रहता था उसके बारे में बता रहा है। General awareness, general science, math, reasoning, technical subject, यानी कि 2015 और 15 से पहले सिर्फ एक पेपर का एग्जाम होता था, वन पेपर, वन पेपर का एग्जाम होता था, जिसमें रहता क्या क्या था, इसमें आपका रहता था general awareness, general science, math रहता था, एक सेकंड, जनरल, एक सेकंड, हाँ, general science, math, reasoning and आपका टेक रहता था। ये सभी रहता था, सब मिला के 150 नंबर का रहता था, एग्जाम होता था। जैसे मैंने अभी जस्ट दिखाया आपको ये सभी टॉपिक, तो यहाँ पे देख सकते हो रीजनिंग, जीए, मैथ और टेक्निकल और साइंस भी इसमें पूछा जाता था। जनरल अवेयरनेस में, जनरल अवेयरनेस में साइंस भी रहता था, करंट अफेयर भी रहता था और हिस्ट्री पॉलिटी सब भी रहता था। तो द पॉइंट इज 2015 के बाद देखो यहाँ पे कहा गया पचास इंटू हंड्रेड के रेशियो में रहता था, ठीक है।
ये जेई का बात कर रहे हैं, जेई डेढ़ सौ नंबर का रहता था, जिसमें से पचास रहता था नॉन टेक और सौ रहता था टेक। ये सौ टेक और ये नॉन टेक रहता था। द पॉइंट इज 2019 में जो एग्जाम हुआ था आरआरबी जे का सीबीटी वन और सीबीटी टू हुआ था, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था और दो स्टेट में हुआ था, जैसे दो सीबीटी में दो स्टेज में हुआ था, एक और दो। अगर पहला स्टेज का बात करेंगे तो था 100 नंबर का, टाइम मिला था डेढ़ घंटा। सेकंड स्टेज का बात करेंगे तो डेढ़ सौ नंबर का था, टाइम मिला था दो घंटा 120 मिनट। सब्जेक्ट पहला में भी मैथ था, है ना, और रीजनिंग था। फिर आप बात करेंगे जनरल अवेयरनेस था और साइंस था। सेकंड में बात करेंगे तो अवेयरनेस और साइंस दो आपका कॉमन था, मतलब ये दो सब्जेक्ट आपका कॉमन रहेगा, जीए और साइंस। और बाकी देखो कंप्यूटर था, इन्वायरमेंट था नया और टेक्निकल था हंड्रेड नंबर का। तो क्या सर इस बार का एसएससी में भी Senior section engineer में भी चेंज होगा? तो इसका चांस बहुत बड़ा है, क्योंकि देखो यहाँ पे टीसीएस एग्जाम लेती थी, एलपी का भी, ग्रुप डी का भी, इसके अलावा आपका टेक्नीशियन का भी ली थी एग्जाम टीसीएस। तो इसके अलावा एक एग्जाम ली थी साइको का आरडीएसओ, तो इसको जाने तो अधिकतर टीसीएस एग्जाम ले रही है, तो कहीं ना कहीं टीसीएस का पैटर्न ये रहेगा। तो क्या ये चांस बनता कि चेंज होगा? तो एक्सपेक्टेड, जैसे मैंने कहा ना कट ऑफ के बारे में और इस सब के बारे में एक्सपेक्टेड ही कहा जाता है according to sources, authentic sources, जितना मैंने समझा उस बेसिस बता रहा हूँ। एक्सपेक्टेड में बोल सकता हूँ कि हो सकता है, काफ़ी चांस है। होगा तो क्या रहेगा, तब आपका चार स्टेज में एग्जाम होगा। स्टेज का अगर मैं बात करूँ, सिलेक्शन स्टेज, पहला स्टेज में आपको टेक्निकल और सॉरी पहला स्टेज जो होगा वो आपका कॉमन रहेगा for all branch, all branch के लिए कॉमन होने वाला, मैं आपको सिलेबस अभी बताऊंगा। और सेकंड नॉन टेक और टेक दोनों होने वाला है, दोनों होने वाला। एक सेकंड, यहाँ पे कॉमन फॉर ऑल ब्रांच तो नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। कॉमन फॉर ऑल ब्रांच यहाँ पे नहीं होने वाला, इस चीज़ को मैं कट कर देता हूँ, ठीक है। सॉरी फॉर एडिटिंग, अभी मैं एडिट करना हूँ, मुझे एडिट यहाँ पे करना पड़ रहा है, ठीक है। चलिए मैं ये क्या करा, क्या करा कि पहला स्टेज में आपको पूछा जाएगा नॉन टेक्निकल, सेकंड स्टेज जो होगा वो आपका टेक और नॉन टेक दोनों होने वाला है। जैसे मैंने कहा इसमें आपका रहेगा नॉन टेक में जनरल अवेयरनेस और साइंस पूछा जाएगा, उस जिसमें भी बायोलॉजी को हटाया जाएगा, ठीक है। और बाकी टेक्निकल हंड्रेड नंबर का रहेगा सभी ब्रांच का, जो भी आप ब्रांच से बिलोंग करते हो। और थर्ड में होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फोर्थ में होगा मेडिकल एग्जामिनेशन। अच्छा, यहाँ पे बड़ा अच्छा मैंने ये दिखाया है रेड कलर से, मतलब इनिशियल स्टेज डेंजर है, रोड मतलब समझ रहे हो ना, रेड से इसको आप क्वालिफाई कर देंगे, रेड येलो मतलब आप प्रिपेयर हो गए कि आप रेडी हो जाओ जॉब के लिए, मतलब अच्छे से तैयारी करो। जैसे आपका ये निकल जाता तो ग्रीन सिग्नल, मतलब आपका जॉब के पास आप आने जा रहे हो, ठीक है। तो ये तरीका है। और, और एक बड़ा न्यूज क्या है कि इस बार का एग्जाम कौन लेगी, Senior section engineer का जो एग्जाम लेने वाला है वो लेने वाला स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। कौन लेगा? स्टाफ सिलेक्शन कमीशन इस बार एग्जाम लेगा। एक, एक मीटिंग हुआ था, ये बात है दो अक्टूबर का बात है, छः अक्टूबर का बात है, पाँच छः अक्टूबर में आ, मैं दो मतलब दो हज़ार इक्कीस का बात कर रहे हैं। तो जो भी था, जैसे उस समय में रेलवे चेयरमैन थे सुनीत शर्मा, ठीक है, बोर्ड एंड सीईओ थे, सीईओ चेयरमैन दोनों थे। इसके अलावा कुछ मेंबर फाइनेंस में भी बैठे थे, बड़े बड़े जो भी मंत्री है ना वो बैठ के मीटिंग हुआ था। ए I R F का भी मेंबर थे, एन एन एफ I R का भी मेंबर थे, तो ये सभी बैठ के ये लिया गया, डिसाइड किया गया कि इस बार का चाहे वो Senior section engineer का रहे या फिर सीएमएस का रहे फिर सीडीएमएस का रहे, इसका जो एग्जाम है ना वो कराएंगे थ्रू एसएससी यानी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो जेई का एग्जाम कराती है एसएससी जेई का। Reason you know that SSC JE काफ़ी fast, SSC staff selection commission जल्दी एग्जाम कराती है और आरआरबी तीन साल चार साल। आप देखो 2019 का जो है, जो 19 में जेई निकला था उसका सब कुछ होते होते जो है वो 2022 तक चल गया था, ठीक है। तो तीन साल चार साल प्रोसेस ले लेती है एग्जाम कराने में। तो ये 2018 का मान लो, अब 18 में नोटिफिकेशन आया था तो समझ लो तीन चार साल ले लेती है। क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन थोड़ा फास्ट करती है तो वो सो, सोची है कि चलो भाई अभी तो ज़रूरत है। और मैं आपको पहले बता दिया हूँ कि बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी के टाइम पे बहुत कमी है, मतलब मजबूरी है रेलवे को रिक्वायरमेंट का, सीनियर सेक्शन का, जेई का। तो इस से, जो मतलब एसएससी को क्यों दिया गया तो जल्दी एग्जाम हो, जल्दी सारा प्रोसेस हो, जल्दी मुझे मिले, ठीक है। तो सीनियर स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, तो it's a good news for all of you कि जल्दी एग्जाम होगा। चलिए अब बात करते हैं कि अगर जैसे मैंने कहा एक्सपेक्टेड अगर चेंज होगा सिलेबस तो क्या रहने वाला पेपर वन का, तो ऑब्जेक्टिव दोनों रहने वाला है। सीबीटी वन जो होगा ऑब्जेक्टिव होगा, एक सौ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, नब्बे मिनट टाइम मिलने वाला है और वन थर्ड नेगेटिव रहेगा। जैसे मैंने कहा इसमें आपका प्योर नॉन टेक रहेगा और कॉमन फॉर ऑल ब्रांच रहेगा, ठीक है। ऑल ब्रांच के लिए आपका कॉमन रहेगा और कॉमन रहेगा, ठीक है, कॉमन रहेगा सबके लिए। मैथमेटिक्स पूछा जाएगा तीस नंबर का। देखो जो आपका आरआरबी जेई का सिलेबस ना ऑलमोस्ट वही सेम होगा। मैथमेटिक्स थर्टी नंबर का तीस नंबर तीस क्वेश्चन रहेगा। जनरल रीजनिंग वगैरह का पच्चीस नंबर का पच्चीस क्वेश्चन रहेगा। जनरल अवेयरनेस पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन का, जनरल साइंस रहेगा थर्टी का, थर्टी मार्क्स का, टोटल एक सौ नंबर एक सौ क्वेश्चन। कुछ थोड़ा बहुत इसमें चेंज कर सकता है, मैथ का क्वेश्चन बढ़ा के साइंस का बढ़ा सकता है, ये हो सकता है, या फिर साइंस काफ़ी है, जनरल अवेयरनेस के जगह में थोड़ा घटा बढ़ा सकता है, तो कुछ इधर उधर हो सकता है, लेकिन लगभग अगर चेंज होगा, जहाँ तक मुझे लग रहा है नाइन्टी परसेंट चेंज होगा। और बहुत सारे को लग रहा है, बहुत सारे ऑफिसर्स को भी लग रहा है कि बहुत ज़्यादा चांस है कि सिलेबस चेंज होगा, क्योंकि आरआरबी का 2015 के बाद सिलेबस चेंज हुआ, पूरा रेलवे बोर्ड का सिलेबस चेंज किया सबका ही, ठीक है, तो ये भी चेंज हो सकता है, ग्रुप डी का भी चेंज हुआ, एलपी का भी चेंज हुआ, तो ये भी चेंज हो सकता है, ठीक है। चलिए तो सीबीटी वन और सीबीटी टू का अगर मैं बात यहाँ पे करता हूँ तो यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि ऑब्जेक्टिव ये भी रहने वाला है, इसमें आपको डेढ़ सौ नंबर का रहेगा, एक सौ बीस मिनट टाइम मिलने वाला, वन थर्ड आपका नेगेटिव रहेगा। और टॉपिक अगर मैं बात करूं तो देख सकते हो यहाँ पे दो कॉमन रहेगा, ये आपका था जनरल अवेयरनेस पहला सीबीटी में भी और साइंस पहला सीबीटी में भी। क्यों सर ये कॉमन क्यों रहता है ये भी बताओ। तो देखिए डियर, कॉमन इसलिए रहता ना क्योंकि जनरल अवेयरनेस में करंट अफेयर आता है, तो करंट अफेयर का वो हमेशा दोनों में जरूरत पड़ेगा। और science, you are from technical background तो you know science better, तो that is why दोनों रहेगा। दो चीज़ एक्स्ट्रा ऐड हो जाएगा, बिकॉज आप Senior section engineer बनोगे तो आपको कंप्यूटर का भी नॉलेज होना चाहिए। और दूसरा चीज़ इन्वायरमेंट का, इसलिए बिकॉज यू नो दैट आज के टाइम में इंसान जो है वो धरती को नरक बना के छोड़ दिया है। ग्लोबल वार्मिंग देख लो, हीट देख लो, है ना, तो ये सभी चीज़ बढ़ गया। तो ग्लोबल वार्मिंग को रोकना, अगर मुझे जिस जगह जिस जगह मुझे नौकरी दे रहा है, जिस जगह में हम लोग खा पी रहे हैं धरती माँ, उसी चीज़ को हम लोग बर्बाद करते हुए जा रहे हैं। तो हम लोग को इन्वायरमेंट का नॉलेज होना चाहिए। इसी के लिए टाइम पे, आज के टाइम पे इंडिया में कोई भी जो एग्जाम रहता है ना, वो इन्वायरमेंट से क्वेश्चन तो डालता ही डालता है, ऐड करते जा रहा है। जिसमें नहीं हुआ अगले एक दो साल में देखिएगा सब एग्जाम में ये चीज़ ऐड हो जाएगा। ये इसलिए ताकि एज ए ह्यूमन बीइंग आपको पता होना चाहिए कि कैसे अर्थ को बचाएंगे और क्या नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है air pollution, water pollution, global warming, ozone layer, ये सभी चीज़ों से, एसिड रेन, सब चीज़ से। तो ये आपका टॉपिक रहने वाला। कुछ नंबर यहाँ पे देख सकते हो, जनरल से 15 रहेगा, साइंस वाला पार्ट से भी 15 रहेगा, कंप्यूटर से 10 रहेगा और इन्वायरमेंट से 10 रहेगा। तो इधर टोटल अगर बात करेंगे तो 50 नंबर हो जाएगा और 50 मार्क हो जाएगा। एंड अगर बात करें टेक्निकल 100 नंबर पूछा जाएगा। टोटल मिला के 150 नंबर का क्वेश्चन रहेगा और आपको टाइम मिलेगा 2 घंटा, ठीक है, यानी कि 120 मिनट मिलेगा टाइम। यानी कि एक क्वेश्चन को करने के लिए आपको, एक क्वेश्चन को करने के लिए 150 यहाँ पे रहेगा, क्या 150 रहेगा आपको क्वेश्चन, और टाइम कितना मिलेगा, 120 मिनट टाइम मिलेगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको एक क्वेश्चन के लिए एक टाइम भी नहीं मिलने वाला है। तो सिलेबस उतना फास्ट नहीं पूछा जाएगा, एकदम इजी लेवल या फिर मीडियम लेवल पूछा जाएगा। कुछ 15, ये हमेशा देखना, एक चीज़ आपको पता है कि नहीं, जो कोई भी एग्जाम आज के टाइम पे सेटअप कर रही है ना यूपीएससी को छोड़ के, तो कुछ सेटअप करती है इस तरीके से 40, ठीक है, और 60 40 करता है, एक सेकंड, 60 60 30 40 कह के चलेंगे। देखो कभी कभी 60 लेता है, 20 लेता है, और आपका कितना हो गया, ये आपका 10 लेता है, या फिर कभी 40 30 एंड 10, ठीक है, 40 30 40, हाँ देखो क्या है ये बताते हैं आपको। ये जो रहता ना 60, देखो 60 और यहाँ पे हो गया 60 और 20 हो गया 80, और यहाँ पे 20 नहीं, ये 30 होता है, बिल्कुल सही। मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं लिख क्या रहा हूँ, यही रहता है, कभी कभी ये फॉलो करता है, इसको अभी जाने दो, मुझे कंफर्म याद नहीं हो रहा, कुछ इसी तरह का रहता है। ये क्या है मैं बताता हूँ। एग्जाम पैटर्न कुछ आरआरबी का ऐसा रहता है कि 60 जो रहता है ना वो इजी लेवल का रहता है, इजी मतलब हर वो लड़का जो अच्छे तरह से पढ़े, ये नहीं कि मुझे कुछ नहीं आता लगा लेंगे, नहीं, जो लड़का अच्छा से पढ़ा है ना वो 60 क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकता है। 30 क्वेश्चन जो रहता है वो लड़का थोड़ा मीडियम रहता है, मीडियम मतलब जो थोड़ा अच्छा से पढ़ा है, जैसे सिलेबस अच्छे से पढ़ा है, प्रीवियस ईयर का पेपर लगाया है, क्वेश्चन प्रैक्टिस किया है, अच्छे से समझा कॉन्सेप्ट को, तो लगा सकता है। 10 जो क्वेश्चन रहता है वो वही लड़का लगा सकता है जो नहीं रहता, थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड स्टूडेंट रहता है, कोई ब्रिलियंट स्टूडेंट रहता है, मतलब कुछ ऐसा क्वेश्चन रहता है जो काफ़ी डीप रहता है। तो ऐसा आज के टाइम पे पैटर्न पूछा जा रहा है। अभी थोड़ा चेंज भी किया, वही मैं याद कर रहा था कि ये शायद ईजी वाले को थोड़ा कम कर दिया गया, 40 कर दिया है, ठीक है, और इसको थोड़ा सा कर दिया गया 30 और इसको शायद 20 कर दिया गया, इस तरीके से कर दिया। तो कितना गया, तो 40 प्लस टू सिक्सटी थर्टी, तो इसमें कुछ चेंज है, शायद इसमें 45 वगैरह किया गया, मतलब ये ईजी मीडियम और हार्ड, ठीक है, 45 और ये शायद 25 इस तरह कुछ किया है। तो इस तरह का पैटर्न रहता है। तो आप किसी भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर करते हो ना, तो कुछ इजी एग्जाम इजी क्वेश्चन रहता है, कुछ टफ रहता है, कुछ मीडियम लेवल का रहता है। तो अगर आप अच्छे से पढ़ाई कीजिएगा तो इन दोनों को आप क्रैक कर सकते हो। कौन कौन सा को, एक तो आपका ईजी वाला हो गया और मीडियम वाला हो गया। अगर आप बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो आप तीनों को ले सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने आपको यहाँ पे सब चीज़ बता दिया। चलिए सिलेबस थोड़ा देख लेते हैं कहाँ पे क्या क्या पूछा जाएगा। अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ जनरल अवेयरनेस का, तो करंट अफेयर रहेगा जो भी करंट में हो रहा है, और इसके अलावा history, current event, geography, sports से रिलेटेड जो भी खेल में हो रहा है, बैंकिंग में जो भी चेंजेज हो रहा है, कुछ भी बजट वगैरह पेश हो रहा है वो आपसे पूछा जाएगा। स्टेटिक जी के बड़ा छोटा लंबा, सबसे पहला कौन बना था, है ना, आईएएस ऑफिसर, या फिर सबसे बड़ा कौन सा डैम है, सबसे बिलियनियर कौन है, तो दिस है दैट, ये सब। साइंस टेक्नोलॉजी से क्वेश्चन पूछा जाएगा, इन्वेंशन डिस्कवरी पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट डेज पूछा जाएगा, बुक्स ऑथर पूछा जाएगा। और याद रखना यहाँ पे हिस्ट्री हो गया या फिर आपका पॉलिटी हो गया या कुछ भी हो गया, ये भी आपको ट्राई करेगा कि करंट से ही पूछे। आप बोलेंगे सर कैसे, हिस्ट्री अगर कुछ भी चेंज हुआ, जैसे कोई मान लो आज के टाइम पे क्या होता है, कहीं से खोता कुछ खोज होता है, जैसे हड़प्पा सभ्यता वगैरह, वहाँ से कुछ मिलते रहता है राजस्थान पे, गुजरात में, लोथल में, तो जो चीज़ मिलेगा तो वो बोल देगा कि बताओ, उससे रिलेट कर देगा कि चूंकि ये यहाँ से मिला है तो उससे रिलेट करके आपको हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछ जाएगा। मान लो पॉलिटी से कुछ क्वेश्चन पूछना है तो पॉलिटी में कुछ भी चेंज हुआ नया, कोई अमेंडमेंट हुआ, जीएसटी के बाद कोई अमेंडमेंट, मान लो नया अमेंडमेंट आया, तो जीएसटी कौन सा एक्ट के थ्रू लगा है, कौन सा अमेंडमेंट है पॉलिटी का, ठीक है, अमेंडमेंट होता है संविधान संशोधन, तो किन संशोधन के अकॉर्डिंग जीएसटी को लागू किया गया, ऐसा पूछेगा। ज्योग्राफी में कोई बॉर्डर नया बना तो उससे रिलेटेड पूछ देगा कि ये बॉर्डर जो बना है तो कौन सा यूनिट टेरिटरी है, तो ये क्या हो गया आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड हो गया, लेकिन करंट से रिलेटेड। तो ध्यान रखना आपको करंट में ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। ना बात करते हैं जेन रीजनिंग का, एंड वही रीजनिंग का ही बात करते हो, ये आप देख सकते हो सारा का सारा सभी इजी है। एनालॉग्स है, पजल है, मैट्रिक्स है, ऑर्डर रैंकिंग है, वर्बल रीजनिंग है, कोडिंग है, वर्ड है, ब्लड रिलेशन है, सिलोगिज्म है, अल्फाबेट है, वेन डायग्राम है, डायरेक्शन है, नॉन वर्बल रीजनिंग है। तो इसके लिए आर एस अग्रवाल को ले सकते हो, काफ़ी बेस्ट हो जाएगा बुक, या फिर किरण पब्लिकेशन का। अर्थमेटिक मैथ का बात करेंगे, फिर से अग्रवाल को पढ़ सकते हो या फिर किरण को पढ़ सकते हो। Simple interest, simple simplification, profit loss, number system, surds, indices, sequence, series, ratio, proportion, percentage, number system, work time, continuity, time, distance, trigonometry, मतलब हायर मैथमेटिक्स रहे या अर्थमेटिक रहे, सब कुछ आपको यहाँ पे पूछा जाएगा, ठीक है। लिमिट है, देखो यहाँ पे हायर मैथमेटिक्स का भी है, ट्रिगोनोमेट्री है, राइट। चलिए ये मैथमेटिक्स हो गया, ये सभी आप देख लेना। और यहाँ पे दिया गया सारा मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल का, सिविल का, सब जो है सिलेबस दिया गया। तो यहाँ पे कंप्लीट नहीं बताता है सोम, तो आपको सोम तो एक पूरा का पूरा चैप्टर है, तो आपको कंप्लीट पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको सारे टॉपिक को पढ़ना है, तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि इसके लिए बेटर आएगा इसका करना ना, तो R S Khurmi and R K Jain को जरूर लगा लेना।
ठीक है। वैसे आप सीनियर सेक्शन के लिए जा रहे हो तो आपको क्या लगाना है, थोड़ा सा आईएएस का भी क्वेश्चन लगाना है, गेट के प्रीवियस ईयर पेपर का लगाना है क्वेश्चन, एंड आर के जैन का लगा लेना, बेटर आपके लिए आर के जैन होगा। जेई के लिए आर एस खुर्मी होता है तो आप जैन लगा सकते हो, आर के जैन, है ना। और आईएएस का प्रीवियस ईयर का पेपर 10-15 साल का, गेट का 15-20 साल का क्वेश्चन पेपर लगाना है। पढ़ाई के साथ साथ जो आप कोर्स लीजिएगा उसके अकॉर्डिंग ये एक्स्ट्रा आपको लगाना है। आर एस खुर्मी लगा सकते हो, ऐसा बात नहीं है, उसमें बहुत सारा आ जाता है ऑब्जेक्टिव। या हमें काट दिया, गलत किया, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ऑब्जेक्टिव के रिलेटेड तो इससे बेटर कोई बुक ही नहीं है, इसलिए R S Khurmi is best book for JEE exams. तो ये भी काम करेगा कोई ना कहीं, तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहाँ भी पूछा जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया। और कुछ है सिलेबस कंप्यूटर का, इलेक्ट्रॉनिक्स का और इंस्ट्रूमेंटेशन का आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ मैंने जो ये बताया मैकेनिकल से रिलेटेड बताया, because I am from mechanical engineering. तो आप देख लेना, जो देखो आप सिविल से रहे या फिर इलेक्ट्रिकल से कहीं से भी, तो I S gate का तो लगाने लगाना है। और आर के जैन होगा आपके यहाँ कुछ, मान लो सिविल के लिए कुछ अलग बुक मिलता है तो वो आप लगा लेना। लेकिन ये हो गया आपका क्या, जो प्रीवियस ईयर का पेपर से पता चला किस लेवल का क्वेश्चन पूछता है, और सीनियर सेक्शन का अगर प्रीवियस ईयर का पेपर मिल गया तो और अच्छी बात है। चलिए, तो यहाँ से आपको ओवरऑल जितना भी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो सारा मैंने आपको बता दिया।